अजी दोस्तों सशिकाल कैसे हाँ मैं परमिंदर आपके चैनल पर आज आपके लेगे हैं 165 गज में 4 वीच के विला विद स्टोर रूम विद पूजा रूम और 55 कार पार्किंग के साथ बिल्कुल सही सुना जी हम जब घर देखते हैं सबसे पहले लेते हैं देखते हैं कि हमा पास इस घर में पार्किंग का कोई आशू नहीं रहने वाला क्योंकि इसमें जो हैं हमारे पास 45 गाड़ी की प्रवीजन मिल रही है to single line आ जाती ही है यहां पर हमारे पास दो गाड़ी यह अगर हमने पार्किंग करणनी हो यह फंक्शन व्हगरा करते थो हमारे पासими जाता है तो कार पार्किंग आपने जानी हो रब आपको दखाते हैं हमारा घर कैसा रहने वाला तो 165 गज में सेक्टर 125 सनीन क्लेव में बहुत ही अच्छे प्राइज नहीं हमारा घर रहने वाला बिल्कुल मार्केट पार्क साथ में हो जाता है तो मैं अगर फ्रन्ट एलिवेशन की बात करूं तो आप इसका फ्रन्ट एलिवेशन देखें बहुत ही प्यारा हमें फ्रन्ट एलिवेशन मिल रहा है तो यहां पर हमारे पास गार्पार्किन की बहुत ही बड़िया स्पेस मिल रही है जैसे कि आप देख पारे हैं, यहां पर गाड़ी हमने पार्क करनी हो तो वह भी लग जाएगी उसके लावा इस साईड हमारे पास टू विलर का भी पार्क करने का काफी अच्छी space मिल रही है तो जैसे की आप देख पा रहे हैं तीन चर बाइक हम यहाँ पे राम से पारक कर सकते हैं उसके लावा यहाँ पर हमने दो टैप्स रखी हैं वोशिंग एरीज़्य इंतरō का यहाँ इसके लावा दो हमने क्वेरी रहती कि हम थोड़े से जो ड्राइंग रूम में जाने के लिए हमें अपनी में डोर से हमें जाना पड़ता है यह बहुत ही बढ़िया प्लस पॉइंट आ जाता है उसके लावा अपनी जो नीचे आपने देखा इनवर्टर का प्रवीजन जो हमने सेपरेट सेपरेट दे रखा है और इसमें भी हमने लॉक्स लगा रखें जी में एंट्री पे आगया हमारा मैश डोर जिसमें की डबल जाली प्लस मिरर आ जाएगा और अपना बुटन का डोर प्रोपर हमें हैवी बिल जाएगा जिसमें की हमारा मैनुवल लॉक आ जाता है जी एंट्री पे आती है जी हमारी किचन आपको पहले किचन दखाते हैं तो मेंट वाक्स में क्मेंट करके बताएगा आपको ये किचन कैसी लगी पर प्राइस बहुत ही अच्छा इसका घर का रहने वाला अगर आपने प्राइस अनीन कलेव 125 सेक्टर के बारे में पता होगा त तो इस प्राइस रेंज में 165 गजमें के साब से प्राइस चल रहा है उसका इसके प्राइस अच्छा रहने वाला है तो जल से जल दिएगे नंब्रों पर मुझे कॉल करें थोड़े सी हमने पैंटरी टाइप पर वीजन हमने बना रखा है जी यहां पर हमारे पास डबल डो लिविंग एरिया जाता है हमारे 10-12 सीट राम से सोफा सेट आजाएगा एक सेपरेट एंटरी भी हो जाती दिए पार्टीशन के साथ हमने जो है सेपरेट किया हमारे ट्राइंग रूम को यह आगा हमारा डाइनिंग एरिया इसमें की ऊपर देख रहे हैं आप जो है शैंट हमारे एंकर के रहने वले हैं इस साइट आपने देखा हमने फूजा की स्पेस दे रहे हैं जो कि बहुत जरूरी है अपने यहां पर हमने जो है वोटन के साथ पार्टीशन के साथ सेपरेट किया है जिसको हमें नीचे फूजा स्पेस मिल जाएगी उपर हमें स्टोर रूम म हमें डिजाइन मिल जाता है वाड़ोब रहेंगे नीचे हमने जो स्पेस के साथ वाड़ोब बना रहें नीचे हमें जो रैक मिल जाएगा कैबिनेट भी उपर हमें मिल जाएगे और ड्रेसिंग के अंदर भी हमारे पास स्पेस आ जाती है सर्माइक का सेम कॉंबिनेशन आ अगर वाश्रूम की बात करूं तो काफी बड़ी है स्पेस के साथ हमारे बास वाश्रूम की साइज में मिल रहे हैं जी दो बैचार की टाइल मिल जाएगे जैगवार या फिर अपनी सहरा की ही हमने जो है फिटिंग्स एड़ करेंगे जी घर के अंदर तो बहुत ही बड़ हमारा घर मिलने वाला है तो यह बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट हो जाता है अगर आपने शिफ्ट करना है हम 15 दिने में रिजिस्ट्री करवा के हम शिफ्ट कर सकते हैं सारी ही जो है हमारा घर रेडी हो रखा है यहां के जी हमारा बॉल पेपर सेकिंड बैडरूम का स्ला पाइका आ जाएगा और बैक साइड आ जाएगा पॉशिंग एरिया अपना अटैच वोश्रूम तो जैसे कि इसकी आप टाइस देखे तो बहुत जी बढ़िया हमने जो है टाइस वोश्रूम के अंतर लगा रखी काफी स्पीशियस हमारे वोश्रूम रहने वाले तो बैक स अच्छी स्पेस मिल जाती है फ्रेंट पर भी हमने वोशिंग एरिया का प्रवीजन रखा हुआ है तो बहुत ही अच्छी सारी मार्केट हमें पास में मिल जाएगी सारी फसिलिटी मिल जाएगी बाहर से स्टेयर चटनी है जी हमारी सारी स्टेल की रेलिंग लगी है जी उसके लावा अपनी ग्रेनाइट लगवा स्टेयर के अंदर बाकी कार पार की हमें काफी अच्छी मिल रही है जी अगर मैं फस्ट फ्लोर की भी बात करूं तो जो आपने नीचे देखा कि ड्राइंग रूम जो हमने सेपरेट गैस्ट क के लिए अपनी एंट्री रखी है तो सेम एंट्री हमारे जो ऊपर भी प्रवाइड कर रहे हैं काफी अच्छी स्पेस मिल जाती हमें बालकनी में तो इस साइड आप जैसे की देखें यहां पर जो मैं बता रहा था कि सेपरेट हमने रखी इसकी एंट्रिंग इस पर भी मैं जो रोर में डोर लगा हुआ है तो नीचे आपने डोर देखा से मैजर्टी जा जाएगा अगर मैं बात करूं लीविंग एरिया की ड्राइंग एरिया की तो ऊपर भी काफी अच्छी जो है हमारे पास स्पेस मिल जाती है ड्राइंग रूम में तो जैसे कि आप देख पा र है जी यह आगे जी हमारा फर्स्ट बेटरूम जो की रहने वाला है अपनी विंडों के साथ विंडों लगी आयरेंग की सारी रेलिंग लगी हुए जी इसमें उसके इलावा हमने जो है ऊपर यहाँ पर दे रखा है जी स्टोर रूम का प्रवीजन यह हमारा स्टोर रूम आ गया उस रूम का एक कॉमन वाश्रूम आ गया उस रूम से हम कॉमन वाश्रूम यूज कर सकते हैं और अपने गेस्ट भी कॉमन वाश्रूम यूज कर सकते हैं और यह वाले रूम का हमने जो है वाश्रूम अटैज आ ज तो फोर बेटरूम, फोर वोश रूम, विस्टोर रूम, पूजा रूम और एमपल कार पार्किंग की स्पेस के साथ हमारा ये घर हमें मिलने वाला है इस साइड हमारे पास टैरस आ जाती है जो हमारे पास वाशिंग एरिया का प्रिवीजन मिल जाता है बैक साइट से स्टेर चट रही है जी, इन केस इन फ्यूचर आप यहाँ भी कंस्टक्ट करके घर बना सकते हैं सारी सैनेटरी फिटिंग्स है रहा है यहां फिर अपनी जैगवार की हम जो परवाइट करवाएंगे जी आपको बाकी सारी फिनिशिंग है रेडिटो मूब में हमारा घर मिलने वाल बहुत इच्छे प्राइज रेंज में घर रहने वाला जादा इसकी डिटेज्ज आने के लिए दिए नम्बरों पे आप मुझे कॉल करके इसकी डिटेज जाने, बाकी जिन्हें भी अभी तक चैनल को सब्क्राइब नहीं क्या प्लीज सब्क्राइब करें, लाइक करें, मिलते हैं जी फिर नेक्स्ट वीडियो में, thank you for watching.